Good morning aspirants, स्वागत है आप सबका Shree Sundaram Academy के इस यूट्यूब चैनल पे। आशा करता हूँ कि आप सबकी MPPSC Prelims की तैयारी काफ़ी ज़ोरों से चल रही होगी और उसी तैयारी में कुछ वैल्यू एडिशन करने के लिए मैं January month का कुछ Current Affairs के क्वेश्चंस लेके आया हूँ, जहाँ पे ये मेरी तरफ से ये आप जहाँ पे मेरी तरफ से ये कोशिश होगी कि आपकी तैयारी को थोड़ा सा इनरिच किया जाए। ठीक है, तो चलिए क्वेश्चंस का डिस्कशन ज़्यादा ना समय बर्बाद करते हुए शुरू करते हैं। ठीक है, तो सबसे पहला सवाल है कि सोलहवें वित्त आयोग का सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन बने हैं? ठीक है, तो इसका ऑप्शन है बी अरविंद पनगड़िया। तो फाइनेंस कमीशन के बारे में जानना थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है। फाइनेंस फाइनेंस कमीशन के बारे में बात करें तो ये कैसी बॉडी है? कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। ठीक है, इसके कितने मेंबर होते हैं? इसमें होते हैं पाँच मेंबर्स, जिनको गवर्नमेंट अपॉइंट करती है। ठीक है, गवर्नमेंट अपॉइंट करती है, उसके बाद ये अपना जो रिपोर्ट होती है, कुल मिला के ये है कि राज्यों और सरकार के मतलब केंद्र सरकार के बीच में जो वित्त का बंटवारा है वो कैसे होगा, इसका काम होता है ये डिसाइड करना। ठीक है, तो ये पाँच सालों के लिए बनाई जाती है। इसका टेन्योर कितना होता है? पाँच साल का। कौन अपॉइंट करता है इसको? गवर्नमेंट अपॉइंट करती है। किसके माध्यम से? प्रेसिडेंट के माध्यम से। तो ये हो गई कुछ बेसिक जानकारी। तो पहला ये है कि वित्त आयोग का अध्यक्ष किसको बनाया गया? अरविंद पनगड़िया। और दूसरा ये हो गया कि उसका बेसिक्स। ठीक है, अगला सवाल है, अगला सवाल ये है, एक सेकेंड, अगला सवाल अगला सवाल ये है कि कौन से कौन सा देश जो है वो ब्रिक्स बैंक से अलग हो गया है, ब्रिक्स संगठन से अलग हो गया है। ठीक है, तो ये है अर्जेंटीना। अर्जेंटीना जो है वो साउथ अमेरिका का देश है। साउथ अमेरिका कुछ ऐसा होता है, ऊपर होता है नॉर्थ अमेरिका, नीचे साउथ अमेरिका। अर्जेंटीना आपको यहाँ पे मिल जाएगा, यहाँ पे ब्राज़ील है। और अर्जेंटीना की जो राजधानी है वो क्या है? Buenos Aires. Okay, तो अर्जेंटीना के बारे में इतना जानना इंपॉर्टेंट था। दूसरा ये है कि अर्जेंटीना की जो हाँ, अर्जेंटीना जो है वो ब्रिक्स बैंक से अलग हो गया है। ठीक है, ओके, उसके बाद अगला क्वेश्चन है, दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा इस्पात उत्पादक देश कौन बना है? तो इसका आंसर है ऑप्शन सी भारत। जो भारत है, भारत ने उपलब्धि हासिल की है कि वो दुनिया का दूसरा दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक देश बन गया है। किसका? इस्पात का, मतलब स्टील का। ओके, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। सौ एक सेकेंड, सौ अरब डॉलर सौ सौ अरब डॉलर की संपत्ति वाली पहली भारतीय महिला कौन है? तो इसका आंसर है चार का डी, फ्रांसुआ बेट बेटनकार्ट या मायन, माफ़ कीजिएगा इनका नाम थोड़ा सा मुझे प्रोनाउंस करने में दिक्कत हो रही है। तो आप ये देख लीजिएगा कि जो सौ अरब डॉलर कमाने वाली जो है संपत्ति वाली पहली महिला कौन बन गई है, ये है अपनी फ्रांसुआ। ठीक है, अभी किस देश से है इसके बारे में जानकारी लेनी थोड़ी सी आपकी जिम्मेदारी बनती है कि आप ये जान लें इनका बैकग्राउंड क्या था और ये कैसे थे। ओके, उसके बाद अगले क्वेश्चन पे चलते हैं कि हाल ही में किसे यूएपीए के तहत आतंकवादी घोषित किया गया है? हाल ही में किसे यूएपीए के तहत आतंकवादी घोषित किया गया है? वो है लखविंदर सिंह लांडा। ठीक है, तो ये कौन होते हैं? लखविंदर सिंह। ऑप्शन कौन सा हो गया? बी।
तो यह ये पूछा जा सकता है कि यूएपीए हाल ही में देखा गया है कि यूएपीए का काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल गवर्नमेंट की तरफ से किया जा रहा है। यूएपीए बेसिकली एक ऐसा एक्ट है जहाँ पे यहाँ पे मतलब एक ऐसा रूल है जो गवर्नमेंट को पावर देता है कि टेररिज्म को कर्ब किया जा सके, मतलब टेररिज्म को रोकने के लिए UAPA unlawful activity prevention act इसका फुल फॉर्म होता है। और इसका ये मतलब धीरे ये भी देखने में आ रहा है कि गवर्नमेंट इसका गलत इस्तेमाल भी कई बार करती आ रही है। कई सारे ऐसे लोगों को भी यूएपीए लगा दिया गया जो जर्नलिस्ट थे, जो सोशल एक्टिविस्ट थे, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल का महानिदेशक कौन बना है? तो केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के जो महानिदेशक है वो बने हैं कौन से? अनीस दयाल सिंह। जो सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स है सीआरपीएफ, उनके जो महानिदेशक हैं, फिर जिसको कहते हैं डायरेक्टर जनरल, उनको किसने बनाया गया है? अनिल दयाल सिंह। ओके, चलिए तो अब अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। रिलायंस जियो किस संस्थान के साथ मिलकर भारत जीपीटी बना रहा है? तो रिलायंस जियो जो है, जियो अपने मोटा भाई जो है, वो किनके साथ मिलकर बना रहे हैं? वो बना रहे हैं अपना आईआईटी बॉम्बे के साथ मिलकर भारत जीपीटी। आपने जीपीटी के बारे में तो सुना ही होगा। जीपीटी एक ऐसा मतलब एआई सॉफ्टवेयर है जो आपके क्वेश्चंस को, जो भी आपकी क्वेरीज होती है उसका आंसर देता है किसमें? मशीन लर्निंग और डीप लर्निंग का इस्तेमाल करके। ओके, तो जीपीटी के बारे में आप इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा। इसके जो संस्थापक थे कौन थे? सैम ऑल्टमैन। ओके, और ये भारत मतलब उन्होंने मतलब एक बार ये चैलेंज दिया था कि भारतीय जो है वो कभी जीपीटी जैसा कुछ बना नहीं सकते, तो उसी को काउंटर करने के लिए हम क्या कर रहे हैं, भारत जीपीटी बना रहे हैं। किसके हेल्प के साथ? आईआईटी बॉम्बे के साथ। ओके, अगला क्वेश्चन है, भारतीय वन्य जीव संरक्षण सोसाइटी के अनुसार 2023 में कितने बाघों की मौत हुई? तो ये भी देखने में आ रहा है कि लगातार बाघ जो है उनकी जनसंख्या तो बढ़ रही पर वो मर भी रहे हैं। तो इसकी मतलब पूछा भारतीय वन्य जीव संरक्षण सोसाइटी के अनुसार 2023 में कितने बाघों की मौत हुई, तो इसका ऑप्शन है सी, लगभग 204 जो बाघ हैं उनकी मौत हुई कब? 2023 में। किसके अनुसार? भारतीय वन वन्य जीव संरक्षण सोसाइटी के अनुसार। ठीक है, अगले क्वेश्चन चले, बारहवें वित्त बारहवें बारहवें दिव्य कला मेला 2023 का आयोजन कहाँ हुआ? तो इसका आयोजन हुआ है कहाँ? सूरत में। इसका आयोजन कहाँ हुआ है? बारहवें दिव्य कला मेला 2023 का आयोजन कहाँ शुरू हुआ है? इसका हुआ है सूरत में। ओके, उसके बाद अगला क्वेश्चन है दस, एक्सपोसैट किस अंतरिक्ष एजेंसी द्वारा लॉन्च किया गया है? ये किसके द्वारा? इसरो के द्वारा। ठीक है, कुल मिला के अगर इसकी बात करें तो ये एक्सरे पोलीमेट्री सैटेलाइट है। कुल मिला के ये है कि ये आपके जो यूनिवर्स है उसका एक्सरे निकालेगा और दुनिया भर की जितनी भी गैलेक्सीज हैं, आकाश गंगाएं हैं, प्लैनेट है, एक्सो प्लैनेट है, उनके बारे में जानकारी देगा। तो किसके द्वारा लाया गया है? ये इसरो के द्वारा। ठीक है, तो ये हुआ दस क्वेश्चन। अब चलते हैं ग्यारहवें क्वेश्चन की ओर। ग्यारहवें क्वेश्चन की ओर चलते हैं, उससे पहले ये भी पढ़ लेते हैं कि सैन्य अभ्यास डेजर्ट साइक्लोन 2024 का आयोजन भारत और किस देश के बीच में आयोजित किया जाएगा? क्या है? हम्म, एक सेकेंड। सैन्य अभ्यास जो है मतलब जो दो देश की सेनाएं आपस में साइक्लोन 2024 के माध्यम से क्या करेंगे, भारत और दूसरा देश कौन सा है? यूएई।
डेजर्ट साइक्लोन, डेजर्ट से आपको यह याद रखना है, डेजर्ट मतलब मरुस्थल। यहाँ पे यूएई थोड़ा सा आपको ऐसे कनेक्ट करके बिठा लेना है कि भारत के पास जो सबसे पड़ने वाला जो देश है वो कौन सा, यूएई, और वहीं पे क्या होता है, डेजर्ट भी होता है। तो इसीलिए डेजर्ट साइक्लोन 2024 किसके साथ हो रहा है, यूएई के साथ में हो रहा है, ठीक है। उसके बाद अगले क्वेश्चन पे चलें तो सागर परिक्रमा का दसवां चरण कहाँ से शुरू किया गया है? सागर परिक्रमा का दसवां जो चरण है वो शुरू कहाँ से किया गया है? चेन्नई पोर्ट तमिलनाडु से, ठीक है। तो चेन्नई के अगर भारत का ये ऐसे मैप बनता है तो यहाँ पे क्या अपना तमिलनाडु मिल जाता है, तमिलनाडु का जो चेन्नई पोर्ट यहाँ पे मिलेगा, तो यहाँ से भारत परिक्रमा शुरू की गई। भारत परिक्रमा का दसवां जो चरण है वो कहाँ से, चेन्नई पोर्ट, ठीक है। Man for man of the year 2023 का पुरस्कार किसे प्राप्त हुआ है? तो मैन ऑफ द ईयर जो बने हैं 2023 के वो कौन है? अपने हेमंत के श्रीनिवासुलु, हेमंत के श्रीनिवासुलु, ये है मैन ऑफ द ईयर 2023। ओके, अगले क्वेश्चन पे अगर चलें तो यह है दक्षिणी नौसेना कमान कोच्चि के flag officer commanding in chief कौन बने हैं? तो ये है अपने वी श्रीनिवास। एक सेकेंड, हाँ, तो जो दक्षिणी नौसेना कमान है उसके जो ऑफिसर बने हैं कौन बने हैं? Flag officer commanding in chief. मतलब कुल मिला के इनको क्या है कि जो दक्षिणी नौसेना कमान है, जो अपनी नौसेना है उसको कई सारे कमानों मतलब कई सारे सेक्शंस में बांटा गया है और अलग अलग सेक्शंस के लिए अलग अलग कमांडर इन चीफ बनाए जाते हैं। तो उन्हीं में से दक्षिणी नौसेना कमान कौन है? श्री वी श्रीनिवास। ओके, तो अगला क्वेश्चन ये है, सरकार ने किस देश में आने वाले जिप्सम बोर्ड व फिर टाइल्स पर एंटी डंपिंग ड्यूटी लगा दी है? ठीक है, तो ये होगा पंद्रह का ऑप्शन अगर देखा जाए तो इसमें चीन और ओमान दोनों है, मतलब ऑप्शन ए और बी दोनों। ठीक है, तो अब सवाल ये उठता है कि एंटी डंपिंग ड्यूटी क्या होता है? तो क्या होता है, कई देश जो होते हैं वो इतना ज़्यादा प्रोडक्शन कर लेते हैं कि उनकी ज़रूरत से ज़्यादा वो अपने देश में प्रोडक्शन कर लेते हैं। अब ये होता है कि जो सरप्लस प्रोडक्शन है उसको इनको बेचना होता है, तो इतना मतलब दूसरे देश के मार्केट में इतना ज़्यादा सामान अपना क्या कर देते हैं, डंप कर देते हैं, जिससे क्या होता है कि उनके देश का जो सामान है जो नए मार्केट में एंट्री कर रहा है वो बहुत ज़्यादा सस्ता हो जाता है। क्योंकि अगर सपोज सौ किलो टमाटर, मतलब अगर किसी गांव में टमाटर की ज़रूरत है और दूसरे गांव से पता चला कि दस हज़ार बीस हज़ार किलो टमाटर वहाँ पे देश में मतलब उस गांव में आ गया, तो लगभग जो टमाटर है उसका जो क्या कहते हैं सप्लाई अचानक से बढ़ जाएगी, तो सप्लाई बढ़ जाएगी तो वो टमाटर सस्ता हो जाएगा। टमाटर जब सस्ता हो जाएगा तो लोग उसी गांव का टमाटर खरीदेंगे। तो इससे क्या होता है, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, डंपिंग। ये प्रोसेस ये प्रोसेस क्या हुआ, डंपिंग। तो सरकार ने इसी के खिलाफ क्या किया है, एंटी डंपिंग ड्यूटी लगा दी है। तो कौन कौन से देश है, चीन और ओमान से आने वाला जो जिप्सम है उसमें डंपिंग मतलब एंटी डंपिंग ड्यूटी लगा दी। अगला क्वेश्चन ये है, डेविड वार्नर किस देश के क्रिकेटर हैं जिन्होंने टेस्ट व वनडे क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है? तो डेविड वार्नर किस देश के हैं इसके बारे में तो सबको ही पता होगा, सबको क्रिकेट देखते हैं ना, तो इसका क्या होगा, ऑस्ट्रेलिया। ओके, अगला क्वेश्चन है, हुंडई की ब्रांड एम्बेसडर कौन बनी? हुंडई की ब्रांड एम्बेसडर बनी अपनी दीपिका पादुकोण। दीपिका पादुकोण ने हाल ही में कई सारी ऐसी फिल्में की हैं जिनको लेकर काफ़ी सारा बवाल मचा है, तो उसको ऐसे याद रखना है कि हुंडई की ब्रांड एम्बेसडर कौन है, दीपिका पादुकोण। ठीक है, कांगो के राष्ट्रपति कौन चुने गए हैं? अठारह अठारहवें क्वेश्चन की बात करें, कांगो जो है एक अफ्रीकन देश है, इसके राष्ट्रपति जो चुने गए हैं वो है फेलिक्स तेसिकेदी, ये थोड़ा सा अजीब नाम इनका होता ही है, तो किनको बनाया गया है? फेलिक्स तेसिकेदी को, ठीक है। उन्नीसवां क्वेश्चन, पुलिस महानिदेशक निदेशकों और महानिरीक्षकों का अंठावनवां अखिल भारतीय वार्षिक सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया है? तो इसको आयोजित किया गया है कहाँ? जयपुर में, ठीक है, ओके। तो इसको आरक्ष मतलब कहाँ आयोजित किया गया है? पुलिस महानिदेशकों और महानिरीक्षकों का अंठावनवां अखिल भारतीय वार्षिक सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया है? जय जयपुर में, ओके। अगले क्वेश्चन में चलते हैं। पहले ऑल गर्ल्स सैनिक स्कूल का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो पहले ऑल गर्ल्स सैनिक स्कूल का उद्घाटन कहाँ किया गया? वृंदावन में। कृष्ण जी से थोड़ा आपको याद रखना है कि कृष्ण जी ने वुमेन एम्पावरमेंट के लिए काम किया था, इसीलिए क्या किया जा रहा है कि <coughs> यहाँ अपने वृंदावन में ऑल गर्ल्स सैनिक स्कूल की स्थापना की जा रही है, ओके। तो ये हो गया बीस क्वेश्चन। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन जो है ट्वेंटी फर्स्ट, अमेरिकी जनगणना ब्यूरो के अनुसार 2023 में दुनिया की आबादी में कितने लोगों की वृद्धि हुई है? मतलब पूरी दुनिया में लगभग आठ बिलियन लोग हैं, लगभग आठ सौ करोड़ लोग हैं, तो और कितने लोग बढ़ गए हैं? तो अमेरिका का इंस्टीट्यूट कहता है कि लगभग पचहत्तर मिलियन लोग जो है अपने आबादी में और ऐड हो गए हैं। तो इससे आप समझ सकते हैं कि धरती के ऊपर कितना रिसोर्स को लेकर कितना ज़्यादा दबाव पड़ रहा होगा। जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ती है वैसे वैसे धरती के ऊपर दबाव भी पड़ता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य में सामूहिक सूर्य नमस्कार का गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया गया है? तो ये देश अब ये राज्य कौन सा है? गुजरात में। गुजरात जो है Guinness book Guinness book of world record में शामिल हो गया। क्या? क्योंकि वहाँ पे क्या हुआ है? नमस सूर्य नमस्कार हुआ है, ठीक है। तेईसवां क्वेश्चन, वेद प्रकाश नंदा कौन थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है? वेद प्रकाश नंदा कौन थे? सवाल आ सकता है कि वेद प्रकाश नंदा कौन थे? वो ये थे एक शिक्षाविद, ठीक है। वेद प्रकाश नंदा कौन थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है? वो थे अपने शिक्षाविद, ओके। अगले क्वेश्चन में चलते हैं। इंडियन इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन की नई निदेशक कौन बनी है? इंडियन ऑयल, जो इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन है वो एक क्या है कि सरकारी एक महारत्ना कंपनी है। इसका बेसिकली काम क्या होता है? ऑयल एक्सपोर्ट इंपोर्ट का काम होता है, ऑयल रिफाइनरी का काम भी करती है, पेट्रोलियम बनाने का और डीजल बनाने के। तो इसकी जो आ, क्या नाम है कि जो ऑयल कॉरपोरेशन की नई निदेशक उनको कौन है? वो है अपनी रश्मि गोविल, ठीक है। ये याद रखने वाली बात है कि इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन की जो निदेशक है कौन है? रश्मि रश्मि गोविल, ओके। एक सेकेंड, हाँ ठीक, रश्मि गोविल। उसके बाद अगले क्वेश्चन चले, दुर्घटना दुर्घटना संभावित साइटों को नेविगेशन प्लेटफॉर्म पर मैप करने वाला पहला राज्य कौन बना है? दुर्घटना संभावित साइट संभावित साइटों को मतलब नेविगेशन प्लेटफॉर्म के मैपिंग की जाएगी, कहाँ कहाँ दुर्घटना हो रही है, तो उसको मैप करने वाला जो पहला जो राज्य बना है वो कौन बना है? पंजाब। मतलब कुल मिला के भी लोगों को पता, मतलब सरकार को भी पता चलेगा कहाँ दुर्घटना हुई, उस हिसाब से रिस्पॉन्स भेजा जा सकता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, सावित्रीबाई फूले की जयंती किस दिन मनाई जाती है? सावित्रीबाई फूले के बारे में आप जानते हैं। सावित्रीबाई फूले जो थी एक सोशल रिफॉर्मर थी, ये खुद एक डिप्रेस क्लास से आती थी और इन्होंने महिला महिलाओं की शिक्षा के लिए बहुत ज़्यादा काम किया। इन्होंने अपना एक स्कूल खोल रखा था। जब स्कूल जाया करती थी तो जो उच्च वर्ग के कुछ लोग होते थे इनके ऊपर कचरा फेंक देते, जिनकी वजह से इनकी जो साड़ी थी वो गंदी हो जाया करती थी। तो ये इनका इतना ज़्यादा मतलब दृढ़ निश्चय था कि एक साड़ी पहन के जाती थी, दूसरी साड़ी मतलब अपने बैग में रख के जाती थी। तो जब स्कूल में जाती थी तो साड़ी बदल लेती थी, लेकिन उन्होंने कभी भी पढ़ाना बंद नहीं किया, ठीक है। तो सावित्रीबाई फूले का जो जयंती दिवस किस दिन मनाया जाता है? ये मनाया जाता है अपना तीन जनवरी को, ठीक है, ओके। उसके बाद आते हैं इस स्कॉटिश स्क्वैश जूनियर ओपन 2023 में वीमेन अंडर 19 खिताब किसे किसे मिला है? स्क्वाश एक खेल होता है, स्क्वाश के बारे में हालांकि मुझे तो कोई ज़्यादा जानकारी नहीं है, आप थोड़ा सा देख लीजिएगा। स्क्वाश के बारे में जो इंपॉर्टेंट बात यह है कि स्क्वाश जूनियर ओपन 2023 में वीमेन अंडर 19 खिताब किसने जीता है? तो ये है अपनी अनाहत सिंह। अनाहत सिंह ने क्या किया है कि स्क्वाश अंडर 19 में खिताब जीता है, ठीक है, ओके। भारतीय नौसेना के उप प्रमुख कौन बने हैं? भारतीय नौसेना के बारे में आप सब जानते हैं कि हमारे तटों की रक्षा करती है। इसके जो नए उप प्रमुख हैं वो कौन है? ये दिनेश के त्रिपाठी, ठीक है, ये याद रखने वाली बात है। ओके, आगे चलते हैं। क्रिकेट के एक साल के इतिहास में सबसे छोटा टेस्ट मैच भारत और किस आ, किस टीम के बीच में हुआ है? तो ये हुआ है अपना दक्षिण अफ्रीका के बीच में, ठीक है। तो भारत मतलब पिछले एक साल में जो सबसे छोटा जो क्रिकेट मतलब टेस्ट मैच हुआ है भारत और अफगानि सॉरी साउथ अफ्रीका के बीच में हुआ, ठीक है। अर्जेंट आर्टन कैपिटल के अनुसार विश्व में सबसे मजबूत पासपोर्ट किस देश का है? मतलब दुनिया भर में जो पासपोर्ट होता है लोगों द्वारा मतलब एक देश से दूसरे देश में जाने का इस्तेमाल किया जाता है, तो उसमें सबसे ज़्यादा मजबूत है किसका? संयुक्त अरब अमीरात का। मतलब अगर किसी नागरिक के पास में संयुक्त अरब अमीरात का पासपोर्ट है तो कई सारे देशों में बिना वीज़ा के वो एंट्री ले सकता है, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। किस राज्य सरकार ने गुड़ोत्सव 2024 लॉन्च किया है? गुड़ उत्सव, गुड़ोत्सव, ठीक है। तो ये है अपने इकतीसवां का ये है ऑप्शन सी, असम। तो असम में क्या हुआ है? गुड़ोत्सव 2024 लॉन्च किया गया, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, किस जिले को one district one product award 2023 दिया गया है? तो ये डिस्ट्रिक्ट है कौन सा है? बुरहानपुर। जब हम लोग एमपी का मैप बनाते हैं, एमपी का मैप बना, सॉरी एक सेकेंड, जब एमपी का मैप बनाते हैं तो जो सबसे नीचे वाले एरिया में आता है वो क्या होता है, यहाँ पे कहीं पे आपको बुरहानपुर मिले, यहाँ पे हरदा और ये सारे जो राज्य मतलब डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे मिल जाएंगे। अब थोड़ा इंपॉर्टेंट ये है कि वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट क्या होता है, मतलब ये स्कीम क्या है। तो कुल मिला के सेंट्रल गवर्नमेंट कोशिश ये कर रही है कि अलग अलग राज्यों के अलग अलग डिस्ट्रिक्ट से जो वहाँ के जो स्पेसिफिक प्रोडक्ट है, जैसे ऊपर से मतलब गजक हो गया चंबल बारी एरिया से, कई जगह से, मतलब ऐसा खाने पीने का सामान या फिर किसी और तरीके का जो वहाँ का फेमस है, तो उसको क्या किया जाए, उसको लिया जाए, उसकी ब्रांडिंग की जाए और उसकी जो मार्केटिंग है इन सबको करके वहाँ पे उसकी बिक्री बढ़ाई जाए, जिससे उस ज़िले का भी नाम होगा और उस प्रोडक्ट का भी नाम होगा, जिससे क्या होगा आसपास के फार्मर्स जो हैं और बाकी जो बिजनेसमैन है उसको उनसे फ़ायदा होगा, ठीक है। तो कौन है? बुरहानपुर। अगले सवाल पे चलते हैं। पहली बार किस रॉकेट से उपग्रह लॉन्च, भारत पहली बार किस रॉकेट से उपग्रह लॉन्च करेगा? तो भारत पहली बार फॉल्कन नाइन से। फॉल्कन नाइन के बारे में अगर बात करें तो ये किसका रॉकेट है?
ये है उसका क्या नाम है अपना, जो इलॉन मस्क है, स्पेस एक्स का जो रॉकेट है फॉल्कन। स्पेस एक्स के बारे में आप सब जानते हैं कि एक अमेरिका की कंपनी है जिसके द्वारा बनाई गई इलॉन मस्क। इन्होंने हाल ही में क्या किया है, ऐसे सेटल मतलब ऐसे रॉकेट बनाए हैं जो एक बार उड़ तो जाते हैं लेकिन नीचे आके फिर वो लैंड भी कर सकते हैं। अभी तक ऐसे रॉकेट थे जिनको एक बार ऊपर छोड़ दिया जाता था फिर वो जाके सीधे समुद्र में गिर जाते थे, लेकिन स्पेस एक्स ने क्या किया, ऐसी टेक्नोलॉजी मतलब कि डेवलप की है जिससे उन रॉकेट को फिर से रीयूज़ किया जा सकता है। और गर्व की बात है कि हमारा इसरो भी इस और बहुत तेज़ी से काम कर रहा है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें होंगी किसको लेके, फैल्कन के बारे में। किस झील में वार्षिक पक्षी गणना शुरू हुई? तो किस झील में वार्षिक पक्षी घटना शुरू करी हुई है? तो ये कौन सी अपने चिल्का लेक। चिल्का लेक के बारे में बात करें तो ये उड़ीसा में है। उड़ीसा में इसके बारे में थोड़ा पढ़ लीजिएगा, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाती है लीक, ठीक है। अगले क्वेश्चन, एक सेकेंड, ठीक है, ओके। हट्टी समुदाय किस राज्य से संबंधित है, एसटी का दर्जा मिला है। हट्टी समुदाय के बारे में इसको थोड़ा इंपॉर्टेंट है, तो ये कहाँ से है, हिमाचल प्रदेश से। हट्टी एक समुदाय होता है, ट्राइब्स के बारे में कभी कभी पूछ लेता है कि कौन से राज्य से होते हैं, इनकी भाषा क्या होती है, तो इसके बारे में आपको थोड़ी जानकारी रख लेनी, ठीक है। अगला सब, अगला क्वेश्चन है, रानी दुर्गावती श्री अन्न प्रोत्साहन योजना किस राज्य में शुरू की गई है? ये शुरू की गई कहाँ, मध्य प्रदेश में। राज, रानी दुर्गावती कहाँ की थी, मध्य प्रदेश, गढ़कटंगा इधर की थी। तो आप तो ऐसे याद रहेगा कि मतलब किस राज्य ने शुरू किया, तो मध्य प्रदेश ने शुरू किया है। ओके, तो अगले क्वेश्चन चलते हैं। राष्ट्रीय कानून राष्ट्रीय कानूनी सेवा प्राधिकरण के कार्यकारी अध्यक्ष कौन बने हैं? राष्ट्रीय कानूनी सेवा प्राधिकरण के कार्यकारी अध्यक्ष बने हैं कौन? ये अपने जस्टिस संजीव खन्ना, ठीक है। तो ये कानूनी सेवा मतलब कुल मिला के लोगों को कानूनी सेवा प्रोवाइड कराने के लिए एक प्राधिकरण बना है, उसके जो अध्यक्ष कौन बने हैं, जस्टिस राजीव खन्ना। ओके, अगले क्वेश्चन चलते हैं। महाराष्ट्र की पहली महाराष्ट्र की पहली महिला पुलिस महानिदेशक डीजीपी कौन बनी है? ये बनी है अपनी रश्मि शुक्ला, ठीक है। ऐसे याद रखना है कि भारत मतलब मध्य प्रदेश राज्य की पहली पहली महिला डीजीपी कौन है, रश्मि शुक्ला। ओके, अगले क्वेश्चन चलते हैं। बीस गेस सॉरी बीच गेम्स 2024 का शुभारंभ कहाँ हुआ है? दीव दीव, गोवा, तमिलनाडु या फिर दिल्ली? तो ऐसे इसको मतलब क्या कहते हैं, कुछ ऑप्शन इसमें निगलेक्ट भी कर सकते हैं, जैसे दिल्ली, दिल्ली में तो कोई बीच होता नहीं है। अब बचे तीन राज्य, तो देखते हैं इसमें क्या होगा। तो हालांकि इसका आंसर थर्टी नाइन का कौन सा है, दीव, दमन और दीव जो है वहाँ पे क्या किया गया है, बीच गेम 2024 का उद्घाटन किया गया, ठीक है। राजस्थान किस राजस्थान ऊर्जा विकास एवं आईटी सर्विसेज लिमिटेड में किस जल विद्युत परियोजना पर बिजली प्राप्त की है? तो ये अपने कौन सा है, रतले जल विद्युत परियोजना। कौन सी जल विद्युत परियोजना है? रतले जल विद्युत परियोजना। तो ये हो गया क्या, चालीस क्वेश्चन का डिस्कशन हो गया। ओके, अगले आगे चलते हैं। तुअर दाल खरीद पोर्टल किसने लॉन्च किया है? तुअर दाल खरीद पोर्टल को लॉन्च किया है, एक सेकेंड, हम्म, तुअर दाल खरीद पोर्टल को लॉन्च किया अपने गृह मंत्री जो है कौन है, अमित शाह, उन्होंने लॉन्च किया। तो मतलब तुअर दाल की खरीदी के लिए पोर्टल बनाया गया है जिसको लॉन्च किया है किसने, अमित शाह ने लॉन्च किया है, ठीक है। उसके बाद आता है अगला क्वेश्चन है, ब्लूमबर्ग बिलेनियर इंडेक्स के अनुसार भारत में सबसे अमीर कारोबारी कौन बने? मतलब भारत के जो सबसे अमीर कारोबारी कौन है? गौतम अडानी, ठीक है। ये अपने गुजराती बिजनेसमैन हैं, इनको लेके काफ़ी ज़्यादा बातें होती हैं बीच में, और ये ये भी खबर आई कि मतलब कि सबसे अमीर कारोबारी ये बन चुके हैं। ओके, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, युद्ध अनाथों के लिए विश्व दिवस कब मनाया जाता है? तो युद्ध अनाथों के लिए विश्व दिवस मनाया जाता है अपना छः January को, ठीक है। तो याद रखने वाली बात है, कब मनाया जाता है? छः January को। जो मतलब युद्ध में जो अनाथ हो जाते हैं उनके लिए कौन सा दिवस होता है? युद्ध अनाथ दिवस छः January को। फिर उसके बाद सुंदरबन शहद किस राज्य में संबंधित है? सुंदरबन ये अपना कहाँ होता है? पश्चिम बंगाल में। सुंदरबन क्या है? मैनग्रोव्स है वहाँ पे, और वेटलैंड भी है वहीं पे, बंगाल टाइगर भी पाया जाता है, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। सुंदरबन के जो शहद है किस राज्य में पाया जाता है? ये पाया जाता है अपना पश्चिम बंगाल में। तो फोर्टी फोर का क्या हो गया? बी हो गया। ओके, आगे चलते हैं। पक्षी विज्ञान पृथ्वी विज्ञान योजना का अना, का अनावरण किसने किया? पृथ्वी विज्ञान योजना का अनावरण किया है किसने? नरेंद्र मोदी ने। तो अपने मोदी जी के रहते हुए कोई कैसे अनावरण कर सकता है? तो रेल से लेके मतलब सारी चीज़ें <laughs> यही करते हैं, ठीक है। तो इसका आपको आंसर आंख मूंद के नरेंद्र मोदी लगा देना। ओके, आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स, ओके, किस अंतर्राष्ट्रीय एजेंसी ने फ्यूल सेल तकनीकी का सफल परीक्षण किया है? तो किस अंतर्राष्ट्रीय एजेंसी ने किया है? ये किया है इसरो ने। फ्यूल सेल क्या होता है? हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को मिला के जो भी फ्यूल बनता है उसको हम लोग क्या कहते हैं? Fuel cell. इसका जो बायो प्रोडक्ट क्या होता है? एच टू ओ होता है और एनर्जी निकलती है, ठीक है। तो फ्यूल सेल क्या होता है? हाइड्रो, एक तरफ हाइड्रोजन दूसरी तरफ ऑक्सीजन। इसका बायो प्रोडक्ट होता है ऑक्सीजन मतलब कि हाइड्रोजन, और दूसरी तरफ क्या बनती है? एनर्जी। ओके, तो किसने किया है? एक सेकेंड, कहाँ गया ये, ठीक है। किस अंतरिक्ष एजेंसी ने फ्यूल सेल तकनीकी का सफल परीक्षण किया है? किसने? इसरो ने किया है, ठीक है। फोर्टी सेवन क्वेश्चन करते हैं। भारत पार्क किस देश में खोला जाएगा? भारत पार्क किस देश में खोला जाएगा? फोर्टी सेवन में यूएई में। यूएई के मतलब यूएई के बारे में और भी एक अभी हमने पढ़ा था कि यूएई जो है डेजर्ट साइक्लोन आर्मी जो एक्सरसाइज है किसके, भारत किसके साथ कर रहा है? यूएई के साथ। और मतलब दूसरा इंपॉर्टेंट बात ये हो गई कि वहाँ पे भारत पार्क भी खोला जा रहा है। ओके, अगले क्वेश्चन चलते हैं। एशियाई विकास बैंक के कार्यकारी निदेशक कौन बने? तो एशियाई विकास बैंक के कार्यकारी निदेशक बने हैं विकासशील। ऐसे याद रखिएगा कि जो बैंक है उसमें विकास है, जो नए निदेशक बने हैं उसके ना, उनके नाम में भी विकास है, ठीक है। उसके बाद अगले क्वेश्चन चलते अगले क्वेश्चन चलते हैं। प्रेरणा कार्यक्रम किस मंत्रालय ने लॉन्च किया? तो प्रेरणा मंत्रालय प्रेरणा कार्यक्रम लॉन्च किया है शिक्षा मंत्रालय ने। शिक्षा मंत्रालय प्रेरणा देना चाहता है, इसीलिए उन्होंने क्या किया? प्रेरणा कार्यक्रम लॉन्च किया, ठीक है। तो पचासवां क्वेश्चन है, भारत का प्रथम सूर्य मिशन आदित्य एल वन किस दिन लैग्रेंजे पॉइंट वन पर पहुंचता है, पहुंच पहुंचा है? तो ये किस दिन पहुंचा है? ये पहुंचा है छः January दो हज़ार चौबीस को।
छः January 2024। तो इंपॉर्टेंट हो जाता है कि लैग्रेंजे पॉइंट क्या होता है, इसको हम लोग समझ लेते हैं। बेसिकली क्या होता है कि पांच ऐसे पॉइंट हैं, L one, L two, L three, L four, L five, ये सब क्या होते हैं, लैग्रेंजे पॉइंट। अब सवाल उठता है कि लैग्रेंजे पॉइंट है क्या, तो इसको ऐसे समझते हैं कि ये सूरज है और ये है अपनी प्यारी सी धरती, ठीक है। तो एक ऐसा पॉइंट <clears throat> जहाँ पे सूरज और धरती का जो ग्रेविटेशनल फोर्स है वो बैलेंस हो जाता है, तो अगर उस पॉइंट पे किसी ऑब्जेक्ट को रख दिया जाएगा तो वहीं पे स्टैटिक वो बना रहेगा, तो ना वो सूरज की तरफ जाएगा ना किसकी तरफ जाएगा, धरती की तरफ जाएगा। इसी को हम लोग क्या कहते हैं, लैग्रेंजे पॉइंट। तो कुल मिला के क्या होता है कि ऐसे पांच पॉइंट है, ठीक है। तो ये हो गया 200 क्वेश्चन में शुरू के 50 क्वेश्चन, उनके आंसर, उनका डिस्कशन, उनके बेसिक्स के बारे में हमने पढ़ लिया। इसी सीरीज के आगे वीडियो आते रहेंगे, तो इसको आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और इससे ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट उठाइए। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, thank you.